हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ सभी फिट होंगे। बच्चों, प्रीवियस वाले वीडियो में हमने Exercise 12B का आपको क्वेश्चन नंबर 10 तक सॉल्व करना सिखाया था। इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 11 से लेकर के 14 तक के क्वेश्चन को सॉल्व करना सीखेंगे और जो मैं अगला वीडियो बनाऊंगा उसमें हम लोग ये एक्सरसाइज कंप्लीट करेंगे। तो अगर आपको इस एक्सरसाइज के सारे वीडियोस देखने हैं तो आप ऊपर आई बटन में क्लिक करके भी देख सकते हो, वहाँ भी मैं आपको सारे वीडियोस प्रोवाइड करा दूंगा और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और इसे सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 में बोला जा रहा है कि इन दी एडजॉइनिंग फिगर, ये जो फिगर दिख रहा है आपको, इसमें chord A C and B D of a circle with centre O intersect at a right angle, यानी कि एक सर्कल है जिसका सेंटर ओ है, इसके दो कॉर्ड ए सी और बी डी जो है वो इंटरसेक्ट हो रहे हैं राइट एंगल पे, यानी जब एक दूसरे को कट कर रहे हैं तो वहां पर 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, ठीक है। Intersect at right angle at E, और वहां पर जो एंगल बना है ना उसका नाम ई दिया गया है, जहां पर वो दोनों कट हो रहे हैं। अब अगर हमारा जो एक एंगल है ओ ए बी, देखो ओ ए बी ये जो एंगल है ये 25 डिग्री का है, तो बताइए ई बी सी जो होगा वो कितने डिग्री का होगा? तो ई बी सी यानी कि ये जो एंगल है ना हमें ये फाइंड करना है। तो अब इसे कैसे फाइंड करें, इसका और इन, इस एंगल का क्या रिलेशन है, आइए मैं आपको कॉपी में समझा देता हूँ। तो देखो यहाँ पर हमारे पास ये वाला एंगल और ये एंगल का कोई रिलेशन तो नहीं है, लेकिन हम क्या जानते हैं कि अगर मैं ओ से लेकर के बी तक एक लाइन बना दूं, देखो कुछ इस तरीके से अगर मैं एक लाइन बना दूं तो मेरा यहाँ पर जो एंगल बनेगा और यहाँ पर जो एंगल बनेगा, ये दोनों एंगल जो होंगे आपस में कुछ ज्वाइन हो जाएंगे, यानी कि कनेक्ट हो जाएंगे। क्यों कनेक्ट होंगे? क्योंकि हमारा जो आर के ए बी है, इस आर के थ्रू यहाँ पर सेंटर में एंगल बन रहा है और दूसरा इस सर्कल में बन रहा है। तो हम जानते हैं कि जो सेंटर वाला होता है वो डबल होता है, सर्कल वाला आधा होता है। ये थ्योरम नंबर फर्स्ट मैंने आपको पिछले दोनों वीडियो में समझाया है, ठीक है। बाकी इसको डिटेल में आपको लिखना है तो आप वहां पर पेज नंबर जितना मैं भी दिया था 400 कुछ में दिया हुआ है थ्योरम नंबर 1, वो आप लोग याद कर लेना, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, ये वाला एंगल फाइंड करने की कोशिश करेंगे। अगर ये फाइंड होगी ना तो ये भी निकल जाएगा। कैसे निकलेगा वो समझाता हूँ। पहले देखो हमने क्या लिखा है यहाँ पर कि अगर अपने को ई बी सी फाइंड करना है तो सबसे पहले हम लोग ज्वाइन करेंगे ओ बी को, जो मैंने यहाँ पर लाइन बनाया है ना, ये लाइन हमने ज्वाइन कर दिया, तो उससे होगा क्या कि ओ ए और ओ बी जो होंगे दोनों इक्वल हो जाएंगे, क्योंकि ये भी सर्कल के सेंटर से लेकर के सर्कल तक आ रहा है, यानी ये भी हमारा रेडियस है और ओ बी भी जो है वो भी हमारा सर्कल का रेडियस है। तो यहाँ पर आप लिखो कि जो ओ ए है वो इक्वल है ओ बी का, क्योंकि दोनों जो है वो रेडियस है सर्कल के, तो रेडियस ऑफ हमारा सर्कल, ठीक है, सर्कल के ये हमारे रेडियस हो गए। उसके बाद अगर हमारा दोनों साइड इक्वल है तो हम क्या जानते हैं कि साइड जो इक्वल साइड होते हैं उसके अपोजिट में जो एंगल्स बनते हैं वो भी क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। अगर ये और ये साइड इक्वल है तो ये दोनों एंगल्स भी आपस में इक्वल होंगे। तो ये जो हमारा एंगल ओ ए बी है और ओ बी ए, ये वाला एंगल, ये दोनों भी आपस में इक्वल होगा। तो यहाँ पर आप लिखो कि एंगल ओ ए बी जो होगा वो इक्वल होगा एंगल ओ बी ए का, क्योंकि दोनों आपस में क्या है, अपोजिट एंगल्स हैं इक्वल साइड के। तो अपोजिट एंगल्स of equal sides, इस तरीके से आप लोग यहाँ पे स्टेटमेंट लिख देना। तो हमारा जो ओ बी ए है, ये दोनों का जो वैल्यू होगा वो कितने डिग्री का हो जाएगा, दोनों हमारे 25 डिग्री के हो जाएंगे, यानी ये वाला भी मेरा 25 डिग्री का हो गया। अब हमारा एक ट्रायंगल में दो एंगल हमारे पास मिल गया है, हम लोग को थर्ड वाला एंगल फाइंड करना है। तो आसानी से कर सकते हैं, हम लोग लिखेंगे इन ट्रायंगल ओ ए बी, ये जो हमारा ओ ए बी ट्रायंगल बन रहा है उसमें हमारा ये वाला एंगल का नाम मैं शॉर्टकट में ए दे देता हूँ, इसका मैं ओ दे देता हूँ और इसका बी दे देता हूँ। आप लोग डिटेल में लिखना इसका, जैसे मैंने यहाँ पर नाम लिखा है ना वैसे आप डिटेल में लिखेंगे। मैं बस टाइम बचाने के लिए यहाँ पर ए, फिर एंगल ओ और फिर एंगल बी इस तरीके से लिख दे रहा हूँ। तीनों का सम 180 डिग्री होता है, हमारा एंगल सम प्रॉपर्टी है किसी भी ट्रायंगल के लिए। तो यहाँ पर आप लोग लिख दो angle sum property of triangle, ठीक है, बस इतने ही मैं लिख देता हूँ। किसी भी ट्रायंगल के तीनों जो एंगल का सम होता है 180 डिग्री होता है। ए का वैल्यू 25 है, बी का वैल्यू भी 25 है, एंगल ओ का पता नहीं है, यही तो अपने को पता करना है, इक्वल टू साइड में 180। तो ये 25 और 25 प्लस करेंगे तो 50 आ जाएगा, 50 को ट्रांसफर करेंगे तो उधर जाकर के माइनस में हो जाएगा। तो 180 में से अगर 50 माइनस होगा तो कितना आएगा, 130 आ जाएगा। इसका मतलब कि जो हमारा एंगल ओ बन रहा है वो ये वाला ना, ये 130 डिग्री का है। तो अगर ये 130 का है तो ये आधा हो जाएगा। तो इसमें आप लोग डायरेक्ट लिखोगे कि हमारा जो angle number A C B है, एंगल ए सी बी जो है वो क्या है, आ, हमारा आ, ये वाले एंगल का आधा है। यानी कि अगर मेरा ये जो एंगल है कितना है, इसका नाम क्या है, ए ओ बी है, एंगल नंबर ए ओ बी, अगर इसको मैं 2 से डिवाइड दे दूँ तो मेरा ए सी बी निकल जाएगा। और ये जो मेरा यहाँ पर मैंने क्या यूज़ किया, तो हमारा जो थ्योरम नंबर फर्स्ट दिया हुआ था इस वाले एक्सरसाइज का, वो मैंने यहाँ पर यूज़ किया है कि किसी भी आर्क के द्वारा जो सेंटर में एंगल बनता है वो हमारा डबल होता है दूसरे जगह वाले एंगल से। यानी कि अगर आप इसको कंपेयर करो तो ये जो होगा आधा होगा और ये हमारा डबल होगा, इसलिए मैंने ए सी बी जो है उसको लिखा है कि वो ए ओ बी का आधा है। तो ए ओ बी हमारा कितना है, 130 डिग्री है, उसको 2 से डिवाइड देंगे तो आ जाएगा 65 डिग्री, यानी ये मेरा 65 डिग्री है। अब यहाँ पर फिर हो गया हमारा काम आसान, ये एंगल 65 डिग्री का निकल गया। अगर इधर 90 है तो ये भी मेरा 90 डिग्री का ही होगा, क्योंकि जो लाइन कभी भी अगर दोनों साइड से देखो, अगर इधर 90 बना रहा है तो इधर भी 90 ही बनाता है, सिंपल सी बात है, अगर इंटरसेक्ट कर रहा है तो। तो यहाँ भी 90 डिग्री हो गया, ये 65 हो गया, ये थर्ड वाला एंगल निकालना है। तो अब हम लोग ये जो बी सी ई जो ट्रायंगल है इसका यूज़ करेंगे। Now in triangle B C E, अब बी सी ई में हम लोग जानते हैं कि इस सी का वैल्यू पता है, ई का वैल्यू पता है, बी का निकालना है। तो मैं शॉर्टकट में एंगल्स का नाम फिर से लिख रहा हूँ, यहाँ पर angle B plus angle C plus angle E, ठीक है, तीनों का जो सम होगा 180 डिग्री होगा। तो बी का ही नाम अपने को वही ई बी सी दिया है ना, ध्यान रखना क्वेश्चन में। तो मैं यहाँ पर बी शॉर्ट में लिख रहा हूँ, सी की जगह पर 65 रख दो, ई की जगह पर हमारा 90 रख दो, इक्वल के साइड में 180। इन दोनों को प्लस करो और राइट साइड में ट्रांसफर करो, तो वहाँ पर जाकर के वो माइनस हो जाएगा, तो वहाँ से आपका एंगल बी का वैल्यू निकल जाएगा। आई होप आपको समझ में आ गया होगा अब कितना निकल रहा है यहाँ पर एंगल बी का वैल्यू, आप मुझे वो कमेंट बॉक्स में बताइए। चलो जो अगला क्वेश्चन है ना, क्वेश्चन नंबर 12, हम लोग उसे सॉल्व करते हैं। और अगर अभी कुछ डाउट बचा है आपके दिमाग में तो आप मुझसे इंस्टाग्राम या टेलीग्राम के थ्रू पूछ सकते हो, वहाँ पर मैं आपके लिए हमेशा अवेलेबल रहने की कोशिश करता हूँ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं।
सो ट्वेल्थ वाला जो हमारा क्वेश्चन, इसमें हमसे कहा जा रहा है कि यहाँ पर एक हमारे पास सर्कल दिया हुआ है जिसका सेंटर ओ है। इसमें जो एंगल बन रहा है ओ ए बी वो ट्वेंटी डिग्री का है। देखो ओ ए बी ये वाला एंगल ट्वेंटी डिग्री दिख रहा है, ओ सी बी जो है वो फिफ्टी फाइव डिग्री का है। अपने को पहले तो बी ओ सी फाइंड करना है। देखो बी ओ सी यानी कि यहाँ पर जो एंगल बन रहा है ना ये फाइंड करना है। उसके बाद ए ओ सी फाइंड करना है, तो ए ओ सी यानी कि इधर जो एंगल बन रहा है इसे फाइंड करना है। कैसे फाइंड करेंगे आइए समझते हैं। तो देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ से जो बी ओ सी है ना ये वाला जो एंगल ये फाइंड करेंगे। ये ज़्यादा आसान है। कैसे आसान है वो समझो। हमारा जो ये वाला एक ट्रायंगल आपको दिख रहा होगा जिसका नाम हमारे पास ओ सी बी या ओ बी सी, जो भी आप इस ट्रायंगल का नाम दे दो, तो इस ट्रायंगल में हमारे पास ये वाला एंगल दिया हुआ है और ये एंगल भी हमको पता है। कैसे पता है भाई? तो देखो ओ सी और ओ बी दोनों का जो लेंथ होगा इक्वल होगा, क्योंकि ओ सी भी जो है वो सर्कल का रेडियस है और ओ बी भी सर्कल का रेडियस है, तो दोनों का लेंथ इक्वल है। तो इन दोनों के जो अपोजिट में एंगल बनेंगे वो भी इक्वल होंगे। तो अगर ये 55 है तो ये भी 55 डिग्री का होगा। तो दो एंगल पता चल गया, थर्ड वाला आसानी से निकल जाएगा। तो इसको हम लोग ऐसे ही लिखेंगे सबसे पहले तो कि ओ सी और ओ बी जो है आपस में इक्वल है। क्यों इक्वल है? तो वही रेडियस ऑफ सर्कल इस टाइप से आप लिख लेना। तो इसीलिए हमारा जो एंगल नंबर सी होगा वो इक्वल होगा हमारे एंगल नंबर बी के, कंप्लीट एंगल के, और दोनों का जो वैल्यू होगा वो फिफ्टी फाइव डिग्री का होगा। अब हम लोग अगर ट्रायंगल में देखें तो इन ट्रायंगल ओ सी बी, ओ सी बी के अंदर हमारा एंगल नंबर ओ, इसका नाम मैं पूरा बी ओ सी दे देता हूँ क्योंकि क्वेश्चन नंबर में बी ओ सी दिया हुआ था। तो जो बी ओ सी है उसमें अगर हम लोग प्लस करेंगे एंगल बी और फिर एंगल सी, यानी ये एंगल फिर बी वाला और ये सी वाला, तीनों को प्लस करेंगे तो तीनों का सम 180 डिग्री आएगा। तो यहाँ से ये दोनों हमारे पास 55 55 है, तो 55 और 55 कितना हो जाएगा हमारा 110 हो जाएगा। तो एंगल बी ओ सी निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, मैं डायरेक्ट देखो स्टेप्स यहाँ पर बहुत सारी स्किप कर दे रहा हूँ, मैं डायरेक्ट भेज दे रहा हूँ क्योंकि हम लोग class 9 में पहुंच गए हैं, क्लास 6 में तो है नहीं कि मैं एक एक लाइन लिखूँ तभी आपको समझ में आएगा। यहाँ पर मैंने एक्सप्लेन कर दिया कि बी के जगह पर आप लोग फिफ्टी लिखोगे और सी के जगह पर भी फिफ्टी लिखोगे, दोनों को प्लस करोगे तो वन हंड्रेड टेन आएगा। उस 110 को ट्रांसफर करोगे तो वो 180 में से माइनस हो जाएगा, क्योंकि इधर प्लस में था तो इधर आकर के माइनस में हो जाएगा। तो यहाँ से हमारा बी ओ सी जो है वो निकल करके आ जाएगा 70 डिग्री का, ठीक है। तो एक एंगल हमारा निकल गया, फर्स्ट वाला क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब सेकंड वाले में हमसे कहा क्या गया था कि आपको जो इधर वाला एंगल है ना, ये वाला एंगल ये फाइंड करना है। तो अब इसको कैसे फाइंड किया जाए, तो इसके लिए आप क्या करो, कंप्लीट जो एंगल है ना वो फाइंड कर लो। तो वो अगर फाइंड हो जाएगा ना तो ये भी आसानी से निकल जाएगा, क्योंकि अलग से आप इसको नहीं निकाल सकते क्योंकि यहाँ पर कोई एंगल हमको नहीं दिया हुआ है ना। तो हम लोग क्या करेंगे, ये कंप्लीट एंगल निकालेंगे, वो आसान है। कैसे आसान है वो देखो, ये जो मेरा ओ ए है और ये मेरा ओ बी है, ये दोनों भी तो क्या है सर्कल के रेडियस ही है ना। तो इसका मतलब अगर यहाँ ट्वेंटी डिग्री बन रहा है तो यहाँ भी जो छोटा सा एंगल बनेगा ये भी ट्वेंटी डिग्री का ही बनेगा। तो फिर से आप लोग वही लिखोगे कि ओ ए जो है वो इक्वल है ओ सी का, सॉरी ओ बी का, और यहाँ पर वही चीज़ आप लिखोगे क्यों इक्वल है, क्योंकि दोनों रेडियस है सर्कल के। तो इन दोनों का जो वैल्यू होगा, यानी कि यहाँ पर जो हमारा एंगल ए बन रहा है और यहाँ पर जो एंगल बी बन रहा है, देखो एग्जाम में जब बनाओगे तो पूरा पूरा नाम लिखना है एंगल का, ये ध्यान रखना। मैं शॉर्ट में अभी भले इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि टाइम बचाना है। आप लोग एग्जाम में जब लिखोगे तो इस वाले एंगल का नाम ओ बी ए लिखोगे, इस वाले एंगल का नाम ओ ए बी लिखोगे, इस तरीके से लिखना, ठीक है। तो मैं यहाँ शॉर्ट में लिख दे रहा हूँ डायरेक्ट कि हमारा जो एंगल ए होगा और जो एंगल बी होगा दोनों आपस में इक्वल होंगे और दोनों हमारे ट्वेंटी डिग्री के हो जाएंगे। अब हम लोग इन ट्रायंगल ओ ए बी में देखें तो ओ ए बी में हमारा जो कंप्लीट यहाँ पर एंगल बन रहा है जिसका नाम ए ओ बी है, एंगल ए ओ बी, उसमें अगर मैं ए वाला और बी वाला को प्लस कर देता हूँ तो दोनों का जो सम निकलेगा, इन तीनों का जो सम निकलेगा 180 डिग्री निकलेगा। ओके, तो यहाँ पर से हमारे पास पिछले बार भी ए था क्या? नहीं, पिछले बार ए नहीं था। ठीक, देखो यहाँ पर मैं पूरा नाम लिखने के लिए इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि देखो यहाँ पर हमारा जो एंगल बी था वो 55 डिग्री का था, इस बार एंगल बी जो है वो 20 डिग्री का है, तो दोनों एंगल बी तो हो नहीं सकते। तो ये कौन सा 55 डिग्री कौन सा था? ये कंप्लीट था पूरा का पूरा, जिसका नाम सी बी ओ था, ठीक है, या फिर ओ बी सी, जो भी आप इस कंप्लीट एंगल का नाम देना चाहो। और ये जो ट्वेंटी डिग्री है वो छोटा वाला एंगल है जिसका नाम ओ बी ए है। दोनों एंगल जो है वो बी पॉइंट में ही बन रहे हैं, लेकिन दोनों का जो साइज है वो अलग अलग है, इसीलिए एंगल्स का नाम कभी भी कंप्लीट दिया जाता है। तो यहाँ से हमारा हो जाएगा एंगल ए ओ बी, देखो ट्वेंटी ट्वेंटी फोर्टी हो जाएगा, फोर्टी को उधर ट्रांसफर करेंगे तो वो हो जाएगा हमारा वन एटी में से माइनस, तो यहाँ पर हमारा जो ए ओ बी है ना वो निकल करके आ जाएगा सेवेंटी डिग्री का। लेकिन अपने को ए ओ बी नहीं निकालना था, ध्यान रखो अपने को ए ओ सी निकालना था, ये वाला ए ओ सी। तो अब हम लोग क्या जानते हैं कि कंप्लीट जो है वो वन हंड्रेड फोर्टी डिग्री का है, इतना जो हमने पहले निकाला था ये सेवेंटी डिग्री का है, तो बचा हुआ कितना होगा? बचा हुआ भी तो सेवेंटी डिग्री का ही होगा ना, क्योंकि पूरा तो वन फोर्टी है, तो सेवेंटी इधर होगा और सेवेंटी इधर होगा, तभी जाकर के मेरा वन फोर्टी आएगा। तो अब उसको निकाल लिखना कैसे एग्जाम में, वो ऐसे लिखना है कि जो हमारा एंगल ए ओ सी होगा, ए ओ सी, उसके लिए हम लोग कंप्लीट जो हमारा एंगल है ए ओ बी जो एंगल है, ठीक है, सॉरी मैं यहाँ पर ए ओ बी को सेवेंटी क्यों लिख दिया हूँ भाई, गलती से लिख दिया हूँ, वन एटी में से फोर्टी माइनस होगा तो वन हंड्रेड फोर्टी डिग्री आएगा, ठीक है। तो कंप्लीट जो मेरा एंगल है ए ओ बी, उसमें से मैं माइनस कर देता हूँ बी ओ सी को, एंगल बी ओ सी को, तो मेरा निकल जाएगा ये वाला ए ओ सी। तो यहाँ से हमारा एंगल ए ओ सी जो होगा वो हो जाएगा वन हंड्रेड फोर्टी माइनस में सेवेंटी, इसका वैल्यू हमने पहले सेवेंटी निकाल रखा है तो वही मैंने लिख दिया, तो एंगल ए ओ सी जो है वो भी हमारा सेवेंटी डिग्री का हो गया। तो इस तरीके से आपको लिखना है। आई होप ये भी आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। एकदम सिंपल सा क्वेश्चन था, बेसिक क्लियर रखो, सारे क्वेश्चन सॉल्व होंगे। चलिए जो अगला क्वेश्चन है उसे सॉल्व करते हैं। तो देखो क्वेश्चन में जो हमारा थर्टीन है इसमें बोला जा रहा है in the given figure O जो है सेंटर है हमेशा की तरह सर्कल का, और जो एंगल बन रहा है बी सी ओ वो है थर्टी डिग्री का। कौन सा एंगल भैया? ये देखो यहाँ पर थर्टी डिग्री का एंगल है। आपको ये वाला एक्स का वैल्यू और ये वाला वाई का वैल्यू फाइंड करना है। दिख तो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड रहा है लेकिन बहुत ही आसानी से बनेगा, बस आपको जो थ्योरम नंबर वन है उसको एकदम ध्यान से ढूंढना है इस वाले क्वेश्चन में। आइए समझाता हूँ कैसे ढूंढेंगे। तो देखो इस डायग्राम को अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो सबसे पहले तो आपको एक चीज़ ध्यान देगा कि ये वाला जो मेरा लाइन ओ डी है और ये वाली जो मेरी लाइन ई सी है, ये दोनों लाइन आपस में पैरेलल हैं। क्यों पैरेलल हैं? क्योंकि देखो ये भी ऐसे सीधा जा रहा है, तभी यहाँ पर हमारा ये अगर सीधा लाइन है, देखो ये वाला जो मेरा ए ई है ये एक सीधा लाइन जा रहा है, इसमें से एक ऐसे लाइन गया जो कि नाइन्टी डिग्री का एंगल बनाकर निकल रहा है, और नीचे भी दूसरा जो लाइन जा रहा है वो भी नाइन्टी डिग्री का एंगल बना करके निकल रहा है। तो कहने वाली बात क्या हुई कि ये दोनों अगर नाइन्टी डिग्री बना रहे हैं, एकदम सेम सीधे डायरेक्शन में जा रहे हैं, तो दोनों जो होंगे आपस में पैरेलल होंगे। तो यहाँ पर आप लोग लिखो पहले तो कि जो मेरा ओ डी है वो क्या है, पैरेलल है मेरे इस वाले लाइन के, जिसका नाम ई सी भी दे सकते हो और बी सी भी दे सकते हो। मैं कंप्लीट इसका नाम जो पूरा है ना यहाँ से लेकर यहाँ तक ये नाम दे देता हूँ। ओके, तो अब इससे फ़ायदा क्या है सर, आप इसको ऐसे क्यों कर रहे हैं, आपके दिमाग में ये क्वेश्चन तो जरूर आ रहा होगा। तो देखो हम लोग ये इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अगर ये वाली लाइन और ये लाइन आपस में पैरेलल है तो हम क्या जानते हैं कि जब कभी भी दो पैरेलल लाइन को कोई ट्रांसवर्सल ऐसे कट करता है तो यहाँ पर और यहाँ पर जो एंगल बनता है वो इक्वल होता है। तो ये वाला अगर थर्टी डिग्री है तो यहाँ पर जो एंगल बनेगा ये भी थर्टी डिग्री का बनेगा। तो इसको आप लोग ऐसे लिखोगे कि हमारा एंगल ओ सी ई जो होगा, ओ सी ई वो इक्वल हो जाएगा हमारे एंगल सी ओ डी का, एंगल सी ओ डी का, और दोनों जो होंगे वो थर्टी डिग्री के हो जाएंगे। और क्यों हो रहे हैं, क्योंकि दोनों आपस में, इन दोनों एंगल को क्या कहा जाता है मैथ के टर्म में, इसको बोला जाता है अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स। तो यहाँ पर लिखोगे आप लोग कि दोनों आपस में अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हैं, इसीलिए दोनों आपस में इक्वल हो गए। अब उससे फायदा क्या हुआ, इससे हम लोग को तो मतलब नहीं था, अपने को तो वाई निकालना था। तो चिंता मत करो, अगर ये निकल गया तो वाई भी आसानी से निकल गया। कैसे निकला वो ध्यान दो। अब आप लोग इस डायग्राम को थोड़ा सा ऐसे घुमाओ, अब आप लोग को दिखेगा कि ये जो सी डी एक हमारा आर्क है, इस आर्क के द्वारा यहाँ पर सेंटर में ही सर्कल जो है ना ये वाला एंगल बनाया गया था, ये एंगल को ये सी डी बना रहा था। और अगर आप देखोगे तो सी से एक लाइन ऐसे सीधा बी में गया है और डी से भी एक सीधा लाइन बी में गया है, यानी यही आर्क जो है एक दूसरा एंगल सर्कल में भी बना रहा है। तो हम क्या जानते हैं कि जो सेंटर में हमारा एंगल बनता है वो डबल होता है और जो सर्कल में जो एंगल बनता है वो आधा होता है किसी भी आर्क के द्वारा बनाए जाने पर। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो सी ओ डी होगा वो डबल हो जाएगा इस वाले एंगल के, जिसका नाम सी बी डी है। तो यहाँ पर आप लोग उसी चीज़ को लिख दो कि हमारा जो एंगल सी ओ डी होगा वो डबल हो जाएगा हमारे एंगल सी बी डी के। और ये हमने को कैसे पता, तो हमारा जो थ्योरम नंबर फर्स्ट है उसके अकॉर्डिंग ये चीज़ है। सिंपल मैंने आपको समझा दिया थ्योरम नंबर फर्स्ट क्या है। अगर आप उसको लिखना चाहते हो डिटेल में और एग्जाम में लिखना ही पड़ेगा, थोड़ा सा उसको अपने लैंग्वेज में याद कर लेना। मैं बार बार उस चीज़ों को याद नहीं करता हूँ, इसीलिए मैं यहाँ पर डायरेक्ट शॉर्टकट में थ्योरम वन लिख देता हूँ। ठीक है, तो हमारा जो सी ओ डी है वो कितना है भैया, वो थर्टी डिग्री का है, है ना। ये टू के इधर ट्रांसफर कर दो तो डिवाइड में आ जाएगा, इक्वल के उस साइड में हमारा सी बी डी बच जाएगा। तो इसको कट करेंगे तो फिफ्टीन आ जाएगा। तो मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ एंगल जो सी बी डी है वो फिफ्टीन डिग्री का है और सी बी डी कौन सा एंगल है, ये वाई वाला ही है, इसका मतलब जो वाई है ना वो फिफ्टीन डिग्री का है। खेल खत्म आपका, आपका नहीं क्वेश्चन का। ये वाला वाई निकल गया। अब सेम काम करके हम लोग ये एक्स का भी वैल्यू निकालेंगे। अगर हम लोग ध्यान दें तो हमारा एक्स जो है वो किधर से निकल रहा है, आ, यहाँ पर हमारा कौन सा आर्क से हमारा सेंटर उंटर में कुछ एंगल बन रहा है, बिल्कुल बन रहा है। यहाँ पर देखो अगर हम लोग देखें ये जो मेरा ए डी जो आर्क है उससे यहाँ पर 90 डिग्री का एंगल बन रहा है। ये वाला जो ए डी आर्क है उसे डी से गया सेंटर में, ए से गया सेंटर में, तो 90 डिग्री बन रहा है। और इसी डी वाले और ए वाले जो हमारा आर्क है, ये वाला देखो डी लाइन जो है वो बी में आ रहा है और ए जो है वो भी बी में आ रहा है। तो यहाँ पर जो एंगल बनेगा और यहाँ जो एंगल बनेगा, इन दोनों का भी आपस में रिलेशन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप लिखो ए डी इज आर्क, ए है ना, ए डी आर्क का अगर अपन यूज़ करें तो उस कंडीशन में जो मेरा ए ओ डी बनेगा, एंगल ए ओ डी जो बनेगा वो डबल हो जाएगा इस वाले एंगल का, जिसका नाम है A B D, angle A B D. और यहाँ पे वही हमारा थ्योरम नंबर वन लग रहा है। चलो लिख ही देता हूँ मैं, ताकि आप अगर स्क्रीनशॉट वगैरह लोगे तो कंफ्यूजन नहीं होगा आपको बाद में।
तो ए ओ डी हमारा कितने डिग्री का बन रहा है, 90 डिग्री का। क्यों हमको पता कैसे चला, क्योंकि यहाँ पर एक बॉक्स बना हुआ था और बॉक्स का मतलब ही होता है वो 90 डिग्री का एंगल डिनोट करता है। टू को इधर ट्रांसफर कर दो, इक्वल टू साइड में बच जाएगा हमारा ए बी डी। तो यहाँ से हमारा ये कितना आ जाएगा, 45 आ जाएगा। तो angle A B D equal to हो गया 45 डिग्री। लेकिन अभी अपने को ये नहीं निकालना था, ध्यान रखना, अपने को तो ये वाला निकालना है ना, हमने अभी ये वाला निकाला है 45 डिग्री का। अब कोई दिक्कत नहीं है। देखो कैसे इसको हम लोग सॉल्व करेंगे। अब हम लोग लेंगे ये वाला ट्रायंगल जिसका नाम ए बी ई है ना, इस ट्रायंगल का अगर यूज़ करें तो ये एंगल और ये एंगल अपने को पता है, यानी इस साइड का कंप्लीट एंगल पता है अपने को। उसके बाद यहाँ पर कभी एंगल पता है, अगर इधर 90 डिग्री है तो इधर भी 90 डिग्री का ही होगा। तो दो एंगल अपने को पता है, थर्ड वाला एंगल आसानी से निकल जाएगा। तो इसमें आप लोग ऐसे लिखोगे, यहाँ पर मैं बगल में लिख देता हूँ कि इन ट्रायंगल, हमारा जो ट्रायंगल ए बी ई बना हुआ है उसके अंदर हमारा जो एंगल एक्स है, ये वाला एंगल एक्स, उसमें अगर मैं प्लस करूं ये वाला एंगल जिसका नाम कंप्लीट नाम देखो ए बी ई है ना, मैं कंप्लीट नाम पहले लिख ही देता हूं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो, ये पूरा का पूरा आएगा ए बी ई। और उसमें अगर मैं प्लस करूं ये वाला एंगल जिसका नाम है A E B, angle A E B, तो तीनों का जो सम होगा 180 डिग्री होगा। एक्स जगह पर एक्स रहने दो, ए बी ई जो है वो दो एंगल से मिलकर बन रहा है, एक तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल दोनों को मिला रहे हैं तब जाकर के हमारा कंप्लीट ए बी ई यहाँ तक बन रहा है। तो यहाँ पर हम लोग ए बी की जगह में हम लोग क्या लिखेंगे, 45 डिग्री लिखेंगे और प्लस में वाई का जो वैल्यू हमने निकाला था 15 डिग्री वो लिखेंगे। ए ई बी का वैल्यू जो है वो 90 डिग्री है, क्योंकि इधर भी 90 है तो इधर भी 90 डिग्री का ही होगा, खेल खत्म। इक्वल टू साइड में 180 डिग्री। बस इन सभी को प्लस करो, राइट में ट्रांसफर करो तो उधर जाकर के ये सभी माइनस हो जाएंगे तो आपका एक्स का वैल्यू निकल जाएगा। चलिए जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए फाइंड करके कि एक्स का वैल्यू कितना है। मैंने जो मेन काम था वो आपको समझा दिया है, छोटा सा प्लस माइनस का बच्चों वाला काम बचा हुआ है। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर 13 भी सॉल्व हो गया। चलिए जो लास्ट क्वेश्चन हमारा इस वाले वीडियो के लिए क्वेश्चन नंबर 14, हम लोग उसे भी जल्दी से सॉल्व कर लेते हैं। So the 14th question is, in the given figure O is the center as always of the circle, BD and OD are equal. देखो BD कौन सी लाइन है भाई, ये देखो BD ये वाली लाइन है, OD ये वाली लाइन है। OD तो हमारी रेडियस है सर्कल की, BD radius नहीं है, लेकिन ये क्लियर हो गया, यहाँ पर लिख दिया है तो कि ये वाली लाइन और ये लाइन आपस में इक्वल है। साथ ही साथ जो CD है वो एकदम परपेंडिकुलर है AB के ऊपर, इसका मतलब कि एकदम 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे ये चारों तरफ से, क्योंकि एकदम ऐसे और ऐसे लाइन आ रहा है तो हर तरफ ये जो होगा 90 डिग्री का एंगल बनेगा। ऐसा मैं क्यों कर रहा हूँ अभी आगे आगे चल करके आपको समझा दूंगा। हम लोग को क्या करना है, सी ए बी फाइंड करना है। तो सी ए बी यानी यहाँ पर जो एंगल बन रहा है ना वो फाइंड करना है। तो इसके लिए अपने को पहले तो सी और ए को ज्वाइन करना पड़ेगा, तभी मेरा एंगल बन पाएगा सी ए बी। तो हम लोग इसको ज्वाइन करेंगे और एक छोटा सा इसमें और आपको कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा। आइए समझाता हूँ वो क्या है। तो यहाँ पर आपको दो चीज़ें करनी पड़ेंगी, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि हमको अगर एंगल ये वाला फाइंड करना है तो ये सी और ए को मिलाना पड़ेगा। दूसरा क्या करोगे आप कि ये सी और ओ को भी आपस में ज्वाइन करोगे। ऐसा मैं क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि देखो अगर यहाँ पर हम लोग ध्यान दें तो ये जो हमारा एंगल बन रहा है ये कौन से आर्क के थ्रू बन रहा है, ये हमारे सी बी आर्क के थ्रू बन रहा है। अगर मैं यहाँ पर सी बी आपको ध्यान से दिखाऊँ, ये देखो सी बी के थ्रू बी से निकलकर ए में गया और सी से निकलकर ए में गया, तो ये वाला हमारा एंगल बना है। और इन्हीं दोनों एंगल के थ्रू यहाँ पर भी आर्क बन रहा है सेंटर में, बी से देखो यहाँ सेंटर में गया और सी से सेंटर में गया। तो अगर हम लोग ये वाला एंगल निकाल लिए तो ये जो होगा डबल हो जाएगा और ये आधा हो जाएगा, क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। अपने को मेन फोकस करना है इस वाले एंगल को निकालने के लिए, इसीलिए हमने क्या किया है, सी ओ को यहाँ पर ज्वाइन कर दिया है। ओके, अब आप कैसे इसको एंगल, इस एंगल को कैसे निकालेंगे, कोई भी एंगल का मेजरमेंट दिया नहीं है, बस यहाँ पर नाइन्टी डिग्री पता चल रहा है क्योंकि दोनों आपस में परपेंडिकुलर हैं। तो हम लोग क्या करेंगे कि इन ये जो ट्रायंगल है ना, इसको मैं आपको दिखा रहा हूँ कैसे सॉल्व करना है। सबसे पहले क्या करो कि आप नीचे शुरू करो। ये जो हमारा ट्रायंगल है जिसका नाम हम लोग क्या रख सकते हैं, ओ डी ई रख सकते हैं और इसका बी डी ई रख सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोग लिखो in triangle O D E and triangle B D E, इन दोनों ट्रायंगल में अगर ध्यान से देखें तो हमारे पास सबसे पहले तो क्वेश्चन में ही दिया हुआ था कि ये वाला और ये वाला जो हमारा क्या बोलते हैं साइड जो है आपस में इक्वल है, ऐसा क्वेश्चन बता दिया गया। तो हम लोग वहीं से स्टार्ट करेंगे। हम लोग लिखेंगे कि जो हमारा ओ डी है वो इक्वल है यहाँ के बी डी का, ठीक है, इस वाले ट्रायंगल के दो चीज़ें इक्वल हो गई। अभी हम लोग क्या करने वाले हैं, इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करने वाले हैं। क्यों कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करेंगे वो आपको धीरे धीरे समझ में आएगा। ये हमने दोनों साइड इक्वल प्रूफ कर दिया। दूसरा अगर साइड इक्वल है तो यहाँ पर हमारे जो एंगल्स बनेंगे ये भी आपस में इक्वल होंगे, अपोजिट एंगल। तो डी ओ ई जो हमारा एंगल बनेगा, एंगल डी ओ ई वो इक्वल हो जाएगा D B, D B E के, इधर वाले एंगल डी बी ई का, दोनों आपस में। ये पहले हम लोग यहाँ पर इसको लिखेंगे, ये अपने को गिवन है, ठीक है, और ये जो हमारा अपोजिट जो एंगल्स होते हैं वो इक्वल होते हैं, वो वाला रूल लिख देना यहाँ पर कि opposite angles of equal side. तो ये हो गया। तीसरा चीज, यहाँ पर जो हमारा एंगल बनेगा और यहाँ जो एंगल बनेगा ये दोनों 90 डिग्री के ही बनेंगे क्योंकि एकदम परपेंडिकुलर लाइन है, जैसे कि मैंने आपको क्वेश्चन के शुरू में ही समझाया था। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि हमारा जो एंगल ओ ई डी बन रहा है और बी ई डी बन रहा है, ये दोनों भी इक्वल है। Angle O E D is equal to angle B E D, और दोनों हमारे कितने के हैं, तो दोनों हमारे 90 डिग्री के हैं, इसीलिए आपस में इक्वल हैं। ओके, तो अब देखोगे आप लोग एंगल एंगल और जो साइड रूल है, देखो एंगल एंगल और साइड, ये वाले रूल से हमारे ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट होते हैं। तो यहाँ पर आप लोग लिखोगे सो ट्रायंगल ओ डी ई जो हो रहा है हमारा वो यहाँ पर कॉन्ग्रुएंट प्रूफ हो रहा है हमारे ट्रायंगल बी डी ई के। कौन से रूल से हुआ, तो हमारा एंगल एंगल और ये एक साइड है, तो एंगल एंगल साइड रूल से आपस में कॉन्ग्रुएंट प्रूफ हो गया। तो अगर ये दोनों कॉन्ग्रुएंट हैं तो इसके जो करस्पॉन्डिंग पार्ट्स होंगे वो भी आपस में इक्वल होंगे, यानी कि यहाँ ओ ई और यहाँ बी ई, ये दोनों भी आपस में इक्वल होंगे। तो यहाँ पर आप लिखो ओ ई, सॉरी ओ ई जो होगा वो इक्वल हो जाएगा बी ई का, क्योंकि हम लोग इसको करस्पॉन्डिंग पार्ट बोलते हैं, जिसको शॉर्टकट में सी पी सी टी लिखा जाता है, corresponding part of congruent triangle. Okay, तो अब ये दोनों आपस में इक्वल हो गए। अब हम लोग को इनसे ज़्यादा मतलब नहीं है, हम लोग इक्वल क्यों प्रूव किए हैं, क्योंकि अब अपने को ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना है। तो इसका नाम दे देता हूँ मैं सी ओ ई, इसका सी बी ई। यहाँ पर लिखो आप लोग in triangle C O E and triangle C B E. अब इन दोनों ट्रायंगल में हम लोग कैसे कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर सकते हैं, तो ये तो हमारा साइड हो ही गया इक्वल, ठीक है, साइड हमारा इक्वल हो गया, ये हमारा इन दोनों में कॉमन साइड है, ठीक है। और तीसरी चीज़ क्या है हमारे पास भाई, और कुछ इक्वल इक्वल मिल रही है यहाँ पर 90 डिग्री वाला, हाँ 90 डिग्री वाले मिल रहे, देखो ये यहाँ पर 90 डिग्री इधर भी और इधर भी है हमारे पास। तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे कि मेरा जो ओ ई है, ठीक है, वो इक्वल है मेरे बी ई का। ये हमने को कैसे पता चला, हमने अभी प्रूफ किया है, तो यहाँ पर प्रूफ लिख दो शॉर्टकट में, ठीक है, ये वाला जो हमने प्रूफ किया है, ओ ई और बी इक्वल हो गए, ये वाला जो एंगल है और ये वाला एंगल दोनों 90 डिग्री का है, तो सी या ओ ई सी और बी ई सी दोनों इक्वल है। यहाँ पर लिखो आप लोग O E C is equal to angle B E C, और दोनों हमारे जो है 90 डिग्री के हैं, इसीलिए आपस में इक्वल हो जाएंगे। साइड हो गया, एंगल हो गया। अब हमारे पास ये जो सी ई जो लाइन है दोनों में आ रहा है, तो यहाँ लिख दो आप लोग कि सी ई इधर का और सी इधर का, ये कॉमन साइड है हमारा, तो यहाँ पर आप लोग कॉमन इस तरीके से लिख दो। तो हमारा ये साइड एंगल और साइड वाले रूल से ये दोनों ट्रायंगल भी कॉन्ग्रुएंट हो गया। जिसमें आप लोग लिखो कि हमारा जो ट्रायंगल सी ओ ई है वो यहाँ पर कॉन्ग्रुएंट प्रूफ होता है हमारे दूसरे वाले ट्रायंगल सी बी ई का, और दोनों अगर कॉन्ग्रुएंट है तो इस, और ये कौन से रूल से है वही बता देना, तो साइड एंगल और साइड वाले रूल से कॉन्ग्रुएंट हो रहे हैं। तो अगर ये दोनों कॉन्ग्रुएंट है तो उससे फ़ायदा क्या हुआ, उससे फ़ायदा ये हुआ कि हमारा जो सी ओ है और जो यहाँ पर हमारे पास सी, सी बी है, ये दोनों आपस में क्या हो गए, इक्वल हो गए। तो इसको आप लोग लिखो कि C O is equal to C B, और ये भी हमारा C P C T rule को फॉलो किए हम लोग, corresponding part of congruent triangle, ठीक है। अब अगर ये वाला साइड और ये साइड आपस में इक्वल है, दूसरा चीज़ ध्यान दो कि हमारा जो सी ओ है ये भी क्या है, रेडियस है, और ओ बी जो है ना ये भी रेडियस है, तो ये वाला और ये वाला भी साइड क्या होगा, आपस में इक्वल होगा ना। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये तीनों के तीनों साइड आपस में इक्वल है। तो इसको आप लोग ऐसे लिखोगे, पहले तो आपको बताना पड़ेगा कि जो सी ओ है वो बी ओ का भी इक्वल है या फिर ओ बी का इक्वल। क्यों इक्वल है, क्योंकि दोनों रेडियस है सर्कल के, रेडियस ऑफ सर्कल। तो अगर दोनों आपस में, ये दोनों इक्वल है और ये दोनों भी इक्वल है, तो तीनों साइड जो होंगे आपस में इक्वल हो जाएंगे। तो यहाँ पर आप लिखोगे सो इन ट्रायंगल ओ बी सी, ये जो हमारा ओ बी सी ट्रायंगल बना हुआ है, इसमें हमारा जो साइड है सी ओ वो इक्वल है सी बी का, और फिर ये तीनों, ये भी जो है सी ओ जो है वो इक्वल है ओ बी का भी या फिर बी ओ का भी, तीनों जो साइड है वो इक्वल है, all the three side are equal. तो अगर इक्वल साइड्स हैं तो ये जो हमारा होगा वो क्या होगा, एक इक्विलेटरल ट्रायंगल हो जाएगा। और हम क्या जानते हैं कि इक्विलेटरल ट्रायंगल के तीनों साइड्स इक्वल होते हैं और तीनों जो एंगल होते हैं वो भी आपस में इक्वल होते हैं। तीनों एंगल का जो सम होता है यानी मेजरमेंट होता है वो 60 डिग्री होता है। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे कि ये वाला जो हमारा एंगल है, या फिर आप लोग इसको ऐसे लिखोगे कि hence triangle O B C is an equilateral triangle, equilateral triangle short में एकदम। तो अगर ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो यहाँ पर जो एंगल बनेगा सी ओ बी वो कितने डिग्री का होगा, 60 डिग्री का होगा। यहाँ पर लिखो आप लोग कि एंगल सी ओ बी जो होगा वो हो जाएगा हमारा 60 डिग्री का, और यही तो अपने को फाइंड करना था क्योंकि अगर ये फाइंड हो गया तो ये फाइंड हो गया। अब आप लोग लिखो कि C B is an arc. C B जो है एक आर्क है और सी बी के द्वारा ही हमारा यहाँ पर एंगल बन रहा है और यहाँ पर भी एंगल बन रहा है, तो इसलिए हमारा ये जो एंगल होगा जिसका नाम सी ओ बी है, जो भी हमने फाइंड किया, ये क्या होगा, डबल हो जाएगा इस वाले एंगल के, जैसे कि मैंने आपको क्वेश्चन के शुरू में बताया था, जिसका नाम है एंगल सी ए बी। ठीक है, क्वेश्चन में सी ए बी नाम ही दिया था ना इसका, क्या दिया था भाई क्वेश्चन का फोर्टीन वाला, हाँ सी ए बी ही नाम दिया था इस वाले एंगल का। ओके, तो यहाँ से हमारा सी ओ बी जो है सिक्सटी डिग्री है, टू को इधर ट्रांसफर कर दो तो डिवाइड में आ जाएगा, इक्वल के उस साइड में एंगल सी ए बी बच जाएगा, कट करोगे तो आपका आ जाएगा थर्टी डिग्री और ये हमारा एंगल सी ए बी का वैल्यू निकल गया और यही अपने को फाइंड करना था। और यहाँ पर ये वाला चीज़ हमको कैसे पता चला, तो ये हमारा भाई थ्योरम नंबर वन जो है उससे पता चला। ये मैं आपको थ्योरम नंबर वन इस वाले वीडियो में भी लास्ट में जाते जाते दिखाई देता हूँ, मैंने पिछले वाले दोनों वीडियो में दिखाए थे। ये रहा, ये देखो, ये आपका थ्योरम है, इसको आप लोग रीड कर सकते हो। The angle subtended by an arc, कोई भी एंगल जो एक आर्क के द्वारा बनता है सर्कल के सेंटर में, वो डबल होता है angle subtended by it at any point of the remaining part of circle. यानी कि जो सर्कल के सेंटर में एंगल बनाता है ना कोई आर्क, वो सर्कल के किसी भी रिमेनिंग पार्ट में अगर एंगल बनाएगा तो उसका वो डबल होगा। जैसे यहाँ पर देखो, यहाँ पर जो एंगल बनेगा वो इस वाले एंगल का डबल होगा, इधर जो एंगल बनेगा वो इस एंगल का डबल होगा। ये सब मैंने आपको पहले बहुत पहले समझा चुका है। ठीक है, तो आई होप आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी कुछ डाउट हो इस एक्सरसाइज के इन क्वेश्चंस में जिनको मैंने भी आपको समझाया, तो इंस्टाग्राम और टेलीग्राम के लिंक मैंने दिए हुए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां पर हमें फॉलो करके अपने डाउट्स पूछ सकते हो। चलिए मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।